हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Celol D3 Plus tablet के बारे में, जो कि यह दवा का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हड्डियों की कमजोरी को दूर करने में काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। इसके साथ ही साथ Calcium की कमी के कारण बॉडी में अनेकों प्रकार की समस्या होने लगती हैं, तो उन सभी कंडीशनों में यह काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Celol D3 tablet के बारे में। इसमें कंपोजिशन क्या है, कंपोजिशन का क्या काम है, कौन कौन सी समस्या में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी जानकारी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Celol D3 Plus tablet, जो कि एमक्योर फार्मास्यूटिकल कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। पंद्रह टैबलेट की पैकिंग है और दो सौ रुपये की प्राइस में आपके पास के मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल हो जाता है। अब बात करते हैं Celol D3 Plus tablet में क्या क्या कंपोजिशन है। तो इसमें आपको तीन तरह के इंपॉर्टेंट कंपोजिशन अवेलेबल हो जाते हैं, जैसे कि आपको इसमें कैल्सीट्रॉल, जिसे विटामिन डी थ्री भी कहा जाता है, इसमें आपको जिंक अवेलेबल हो जाता है, Calcium अवेलेबल हो जाता है। यह तीनों ही कंपोजिशन कंबाइंड होकर के अनेकों प्रकार की समस्या को दूर करने में काफ़ी फायदेमंद है। इसमें जो आपको विटामिन डी थ्री मिल जाता है, जो कि Calcium को बॉडी में एब्जॉर्ब करने में मदद करता है और शरीर में Calcium की कमी को दूर करता है। Calcium की कमी के कारण हाथ पैरों में कमजोरी हो जाना, हड्डियों में कमजोरी हो जाना, जोड़ों में दर्द होना, हड्डियों में कमजोरी होने के साथ साथ बार बार हड्डियां का टूटने की समस्या होती हैं, लो बोन डेंसिटी होता है, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फ़ायदेमंद है। अगर हड्डी टूट चुकी है, फ्रैक्चर हुआ है किसी प्रकार का, तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे जोड़ने के लिए दिया जाता है और मजबूत करने के लिए। इसके साथ ही साथ यह दांतों की समस्या में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, मसूड़ों से खून आना, तो उन सभी कंडीशनों में भी यह काफ़ी राहत देने में मदद करता है। इसके साथ ही साथ ही मांसपेशियों और नसों की कमजोरी को दूर करता है। शारीरिक थकावट होना, कमजोरी महसूस करना, तो उन सभी कंडीशनों में भी काफ़ी अच्छे से काम करता है। इसके साथ ही साथ आपको इसमें जिंक भी मिल जाता है, जो कि इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। होने वाले जो भी बार बार समस्या होती हैं, इन्फेक्शन होता है, सर्दी जुकाम बार बार होती हैं, तो उन सभी कंडीशनों में यह उन सभी इन्फेक्शनों से लड़ने में काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ यह बॉडी में हेल्दी मेटाबॉलिज्म को बनाए रखता है, ब्लड क्लोटिंग की समस्या को दूर करता है। इसके साथ ही साथ लंबे समय से मुंह का खराब रहना, किसी प्रकार का सुगंध या स्मेल का नहीं पहचान आ पाना या जीभ पे टेस्ट का नहीं सही से स्वाद आना, इस तरीके की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में भी यह काफ़ी अच्छे से संतुलित करता है समस्याओं को। तो इन सभी कंडीशनों में इस दवा का इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है, इनके यह फायदे होते हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज है, तो इसे दिन में एक बार रात को सोते वक्त गुनगुने पानी या गुनगुने दूध के साथ आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं खाना खाने के बाद। यह दवा का इस्तेमाल और इसका डोज का कन्फर्मेशन डॉक्टर की देखरेख में करते हैं तो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। यह दवा किसी के बताए जाने पर आप इसे इस्तेमाल ना करें। क्या नुकसान हो सकता है अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, भूख न लगना, बेचैनी जैसा महसूस होना, इस तरीके आपको नॉर्मल स्टेज पे साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, किसी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई दवा का कोर्स चल रहा है, तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें। इसके साथ ही साथ अगर आप स्टोन के पेशेंट हैं, पथरी के पेशेंट हैं या किडनी के पेशेंट हैं, तो उन सभी कंडीशनों में भी आप इसे इस्तेमाल ना करें। तो यही था Celol D3 Plus Tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो और यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.